Hello friends, myself Ayurveda student और आचार्य चरक का स्मरण करते हुए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम लोग चरक संहिता सिद्धि स्थान के चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम कल्पना सिद्धि अध्याय है, उसके सेकेंड वीडियो की बात कर रहे हैं। ओके, फर्स्ट वीडियो में हम लोग जान चुके हैं कि पंचकर्म एंड पंचकर्म से रिलेटेड जो पूर्व कर्म, उनसे पहले स्नेहन स्वेदन, देन पंचकर्म में मुख्य रूप से वमन विरेचन, इनके हीन मिथ्याति योग, साथ साथ संसर्जन कर्म, इन सभी के बारे में जान चुके हैं। और उसके साथ साथ जो इस चैप्टर में जो अग्निवेश से ने टोटल बारह क्वेश्चन पुनर्वसु आत्रेय से किए थे, उनके तीन क्वेश्चन को भी देखा। आज के इस सेशन में जो बचे पंचकर्म में बस्ती शिरोविरेचन उनको कवर करेंगे, साथ साथ जो है वो भी इनके बचे हुए क्वेश्चन के साथ, यानी कि तीन क्वेश्चन हमारा अब तक कवर हो चुका है। आज जो है उसके बाद इसी को कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं सबसे पहले बस्ती कल्पना। बस्ती कल्पना में जो है हम लोग को बस्ती कैसे देना है, इन सभी के ऊपर एक चैप्टर, सेपरेट चैप्टर है, वहाँ जानेंगे। यहाँ जो है बस्ती से रिलेटेड थोड़ा सुपरफिशियल व्यू कि बस्ती जो है यहाँ पे इन्होंने दो बस्ती की बात की है, एक अनुवासन एंड दूसरा आस्थापन या निरोह बस्ती की। ओके, अनुवासन बस्ती को स्नेह बस्ती कहते हैं एंड आस्थापन को निरोह बस्ती कहते हैं। जो आस्थापन या निरोह बस्ती है ये रुक्ष बस्ती है एंड स्नेह बस्ती में जो स्नेह मटेरियल जो है वो देते हैं। निरोह बस्ती या आस्थापन बस्ती में हम लोग डिकॉक्शन देते हैं एंड अनुवासन बस्ती में स्नेह मटेरियल को जो है पास करते हैं। ओके, बस्ती कल्पना मुख्य रूप से जो है गुदा मार्ग से बस्ती की बात की है। इसके अलावा और भी बस्ती होते हैं, जैसे उत्तर बस्ती होते हैं जिसमें मूत्र मार्ग या योनि मार्ग से बस्ती को देते हैं। यहाँ पे मुख्य रूप से जो है बस अनुवासन एंड आस्थापन बस्ती की बात की गई है। ओके, हम लोग इसी को जानेंगे। तो वमन विरेचन हम लोग जान चुके हैं। वमन विरेचन के बाद ही बस्ती नॉर्मली दिया जाता है, लेकिन जब इमरजेंसी केस हो तो उस केस में जो है डायरेक्ट भी बस्ती देते हैं। ठीक है, तो वमन विरेचन के पश्चात नाइन्थ डे, नौवें दिन पे जो है उस पर्सन को जिसको बस्ती देना या तो सर्पिपान कराना या फिर अनुवासन बस्ती देना, ऐसा इन्होंने कहा है। ओके, नाइन्थ डे पर क्यों देना है ये भी समझते हैं। जैसे वमन विरेचन कराया उसके बाद हमको संसर्जन कर्म कराना है। संसर्जन कर्म में सात दिन का समय लगता है, ये हम जान चुके हैं। तो वमन विरेचन के बाद, चाहे वमन के बाद देना हो बस्ती या विरेचन, नॉर्मली वमन के बाद विरेचन, विरेचन के बाद ही बस्ती देते हैं। सो, उस विरेचन के बाद हम लोग क्या करेंगे, सेवन डे का संसर्जन कर्म लेंगे। एट डे उस पर्सन को रेस्ट कराएंगे और नाइन्थ डे उसको जो है बस्ती देंगे। उसमें भी पहले क्या है, अनुवासन या सर्पी पानी के बात की गई है। अनुवासन मेनली स्नेह बस्ती होता है, सर्पी भी क्या हुआ, घी स्नेह ही हुआ ना, सो इसलिए इसकी बात की है। सो अनुवासन बस्ती हम दो नाइन्थ डे पर दे दिए। उसके बाद क्या करना है कि उसके बाद उस पर्सन को तीन दिन तक तैल अभ्यंग करने को कहा है। तीन दिन तक तैल अभ्यंग करने का मतलब जिस दिन अनुवासन दिए वो एक दिन हुआ, उसके बाद second day and third day, तो इन तीन दिन उसको तैल अभ्यंग करने के बाद जो तीसरा दिन है उस दिन उसको निरूह बस्ती देना है। तो यहाँ पे आप समझ गए कि विरेचन के बाद नाइन्थ डे अनुवासन पहले देना है, अनुवासन के बाद थर्ड डे निरूह बस्ती देना है। ओके, एंड निरूह बस्ती देने के बाद ये भी कहा है कि यदि वो पर्सन कैपेबल हो बस्ती लेने पे तो इट इज़ बेटर कि सेम नाइट उसी रात में उसको वापस अनुवासन बस्ती दे दें। यहाँ पर एक चीज़ आपको दिमाग में रखना है कि निरूह बस्ती के बाद जो है अनुवासन बस्ती देना मैंडेटरी है, ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि निरूह बस्ती में मेनली डिकॉक्शन का यूज करते हैं, रुक्ष बस्ती कहते हैं इसको। रुक्षता के वजह से चांसेज होता है कि वात प्रकोप हो जाए। सो सेम नाइट या अल्टरनेट डे पे जो है, मीन्स मेनली ओड डे पे ही देते हैं, जो आगे क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जो है उसको अनुवासन या स्नेह बस्ती देते हैं ताकि उसकी रुक्षता को थोड़ा कम कर सके। ओके, तो निरूह बस्ती के बाद उसी रात में, लेकिन यहाँ पे ये भी ध्यान में रखना है कि सेम नाइट में अनुवासन बस्ती तो देंगे, लेकिन कंडीशन यह है कि जो निरूह बस्ती में जो दिया गया मटेरियल है वो पहले गुदा मार्ग से बाहर आ जावे। ओके, इसका निकलने का क्या समय है वो आगे क्लियर हो जाएगा। सो, सबसे पहले इन्होंने अनुवासन बस्ती देने का बात किया है, तो अनुवासन बस्ती को किस समय में देना है पहले वो जानते हैं, इसका प्रयोग काल क्या है। ओके, तो उसके बारे में इन्होंने बताया है कि शीते बसंते च दिवा अनुवास्यो एंड रात्रो शरद ग्रीष्म घना आगमेशु। ठीक है, हम जानते हैं तीन ऋतु, शिशिर, बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद एंड हेमंत। ये जो छह ऋतु होते हैं इनको तीन तीन में डिवाइड करना है। तो दिवा अनुवासयो, दिन में किस में अनुवासन देना है तो शीत एंड बसंत। ये जो बसंत ऋतु एंड शीत, शीत में मेनली शरद एंड हेमंत। तो ये जो तीन ऋतु हैं जो मेनली जो है ठंडा रहता है जिस सीजन में, इस तीन ऋतु में कहा जा रहा है कि दिन के समय में अनुवासन बस्ती देना है। ओके, ये मेनली अनुवासन बस्ती का प्रयोग काल है, स्थापन का नहीं। तो इन तीनों ऋतु में शिशिर, बसंत एंड हेमंत, शीत एंड बसंत में दिन में एंड रात्रि में जो है शरद, ग्रीष्म एंड घना। शरद, ग्रीष्म एंड घना मीन्स वो वर्षा ऋतु मेनली जो है, ये तीन ऋतु में रात्रि के समय में हमको अनुवासन बस्ती देना है। ओके, तो इतना याद रखना है। अब इसके पीछे क्या लॉजिक है, वो ये है कि यदि शीतकाल जो है मेनली शिशिर, बसंत एंड हेमंत, इसमें यदि हम रात में बस्ती देंगे तो कफ बढ़ जाता है। कफ बढ़ने के वजह से उसमें कॉम्प्लिकेशन अनाह, अरुचि, शूल एंड पांडुता ये आ सकती है। ओके, एंड उसी के अपोजिट यदि उष्ण काल में, ठीक है, उष्ण काल मेनली वर्षा ग्रीष्म वाला जो है ये ऋतु, ये तीन ऋतु जो है, उसमें यदि दिन में बस्ती दे दिए, उसमें रात में कहा जा रहा है बस्ती देने के लिए, यदि उसमें डे टाइम में बस्ती दे दिए तो उसमें वात एंड पित्त इन दोनों का प्रकोप हो जाएगा, जिसके वजह से उसमें जो है कॉम्प्लिकेशन में मूर्छा, पिपासा, उन्माद एंड कामला ये हो सकता है। ओके, यहाँ पे याद रखिए, यहाँ पे कामला दिया और इसमें पांडु के बारे में बात किया शीतकाल वाले में। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं इनका सीक्वेंस कि अनुवासन बस्ती एंड निरूह बस्ती जो है इनका क्या सीक्वेंस है, कैसे देना है, किस ऑर्डर में देना है। ओके, तो सबसे पहले ये जान चुके हैं कि अनुवासन बस्ती देना है नॉर्मली, पहले स्टार्ट करना है अनुवासन से ही, यदि दोनों देना है तो। तो अनुवासन बस्ती दे दिए। अनुवासन बस्ती देने के बाद इसमें मेनली क्या देते हैं, स्नेह मटेरियल ही देते हैं ना। तो जब ये स्नेह जो है गुदा से बाहर निकल जाए, ओके, उसके बाद उस रात में उसको भूखा रखना है। अब नाइट में भूखा रखने के पीछे एक लॉजिक आप ऐसा भी समझिए कि वैसे भी जो अनुवासन बस्ती देते हैं तो जो इसका प्रत्यागमन काल है, जो बस्ती को बाहर निकलने का जो समय है वो लगभग तीन याम होता है, यानी नाइन आवर हमको वेट करना होता है। तो मॉर्निंग टाइम में यदि हम बस्ती दिए तो नेक्स्ट अन्नकाल तक में जो है बस्ती बाहर निकलेगा, वो गुदा मार्ग से वो स्नेह बाहर निकलेगा, तो वो अन्नकाल वहाँ से ऐसे ही ख़त्म हो चुका है, क्योंकि इतना देर हमको पहले इंतज़ार करना है। भोजन तभी देंगे जब बस्ती गुदा से बाहर निकल चुका, वो स्नेह मटेरियल जो है निकल गया, उसके बाद ही भोजन देना, उससे पहले भोजन नहीं देना है। ओके, सो उस रात उसको भूखा रखना है। नेक्स्ट डे क्या करना है, उसको तीन अन्नकाल में भोजन देना है, मॉर्निंग डे इवनिंग भोजन दे दिए। उसके नेक्स्ट डे यानी थर्ड डे जो है उसको वापस अनुवासन बस्ती देना है। ओके, यहाँ पे याद रखने वाली बात क्या है कि अनुवासन के बाद वापस अनुवासन देना है। यहाँ मैंडेटरी नहीं है कि अनुवासन के बाद निरूह देना ही है। ओके, लेकिन यदि निरूह बस्ती दिए हैं तो उसके तीन तीन डे के इंटरवल पे या पाँच पाँच डे के इंटरवल पे उसको अनुवासन बस्ती देना है। ओके, निरूह के बाद मैंडेटरी है कि अनुवासन देना है, लेकिन अनुवासन के बाद अनुवासन ही देना है, ऐसा नहीं है कि निरूह देना ही देना है, उसके बाद अनुवासन दे सकते हैं। ओके, सो अल्टरनेट डे पे हमको देना है, ऐसा समझिए कि ओड डे पे देना है, इवन डे पे नहीं देना है, विषम संख्या में वापस बस्ती का प्रयोग करना है। सो, बस्ती के बारे में क्या बोला है कि बस्ती अयुगमान कुशलो विद्या, जो कुशल वैद्य होते वो बस्ती को हमेशा अनपेयर्ड देते, पेयर फॉर्म में नहीं देते। जो तीन तीन डे के इंटरवल पे, पाँच पाँच डे के इंटरवल पे देना है, या थर्ड डे देना है, फिफ्थ डे देना है, ऐसा देना है। ऐसा नहीं कि सेकेंड डे फोर्थ डे देना है, ये नहीं करना है। ओके, अयुगमान अनपेयर्ड फॉर्म में। तो तीन क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गए यहाँ पे। अब जो इनके फोर्थ क्वेश्चन है अग्निवेश का पुनर्वसु आश्रय से, वो ये है कि संख्या का, ये जो बस्ती वगैरह दे रहे हैं उनका क्या संख्या है, क्या नंबर है, कितने नंबर में देना है। तो उसका आंसर इन्होंने जो है यह दिया है कि बस्ती की जो संख्या, यहाँ पे मेनली आपको अनुवासन बस्ती की बात की गई है, स्थापन की नहीं। तो जो अनुवासन बस्ती की संख्या है वो बेस्ड ऑन दोषा, जैसे कफजन्य विकार है तो उसमें कहा एक या तीन, पित्तजन्य विकार है उसमें पाँच या सात, एंड वातजन्य विकार है उसमें नौ या ग्यारह, ऐसा बस्ती देना है। तो ये डाटा आपको याद रखना होगा। अब इसके पीछे क्या लॉजिक है वो मैं समझा सकता हूँ। जैसे बस्ती मेनली हम किस डिजीज में देते हैं, वात वाले रोग में बस्ती जो बेस्ट औषध है, ठीक है। तो वात का गुण क्या है, रुक्षता।
अब जो यहाँ पे जो बस्ती दे रहे हैं, इसका मतलब है कि चाहे कफ हो या पित्त हो या वात हो, वात तो है ही, लेकिन जैसे कफजन्य विकार है तो उसमें वात एसोसिएटेड विद कफ है, भले कफ ज़्यादा हो लेकिन वात तो उसमें भी होगा। ऐसे ही पित्तजन्य विकार है तो इसमें भी क्या है कि वात तो होगा ही, भले ही पित्त ज़्यादा हो, तो ये भी वात एसोसिएटेड विद पित्त है एंड वातजन्य में तो वात है ही। तो इसमें बस्ती की संख्या ज़्यादा क्यों दी है? क्योंकि ये वात में रुक्षता गुण है और हम कौन सा बस्ती की बात कर रहे हैं? अनुवासन बस्ती। अनुवासन बस्ती में हम क्या देते हैं? मेनली स्नेह मटेरियल, स्निग्ध। सो रुक्ष गुण का जस्ट अपोजिट स्नेह है ना, और वातजन्य बस्ती है, विकार है, मीन्स वात मेनली इसमें जो है डोमिनेंट है, सिर्फ वात ही रोग है, तो इसमें रुक्षता तो बहुत ज़्यादा है। सो उसको दूर करने के लिए सबसे ज़्यादा अनुवासन बस्ती जो वात वाले में देना होगा। वात का जस्ट अपोजिट क्या होता है? कफ। वात में जैसे रुक्ष गुण है तो कफ के गुण में क्या आता है? स्निग्धता। सो कफजन्य विकार है तो उसमें स्निग्ध, कफ के स्निग्धता के वजह से रुक्षता थोड़ा कम होगा। तो उस केस में वात एसोसिएटेड विद कफ में हमारे पास क्या है कि रुक्षता थोड़ा कम है, इसीलिए कंपेरेटिवली इसमें बस्ती की संख्या कम देते हैं, सबसे कम। वहीं पे पित्त एसोसिएटेड विथ वात है तो इसमें जो है जस्ट अपोजिट तो नहीं है पित्त वात के, लेकिन थोड़ा बहुत जो उसको कम करता है, इसीलिए वो कफ से ज़्यादा एंड वात से कम देते हैं, उसमें पाँच या सात। हम इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं, लेकिन जो एग्जैक्ट डाटा है वो तो आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, सो नेक्स्ट इन्होंने ये बताया कि निरूह बस्ती एंड विरेचन। ओके, यहाँ स्थापन बस्ती की बात नहीं की है, निरूह बस्ती एंड नेक्स्ट विरेचन, इन दोनों के लिए कुछ विराम काल बताया है कि कितने कितने दिन के बीच में गैप पे देना है। सो इन्होंने बताया है कि नरो वृक्त अस्तु निरोहदानम विवर्जयेत सप्त दिनान अवश्यम। ओके, यानी कि जिस नर को विरेचन दे दिए हैं ना, तो विरोचन विरेचन देने के बाद जो निरूह बस्ती देना है तो उसमें जो है सात दिन अवश्य रूप से उसको विवर्जन करना है, गैप रखना है, विश्राम देना है, विराम देना है। मीन्स विरेचन के बाद सात दिन तक निरूह बस्ती नहीं देना है। और इसका वाइस वर्षा भी, यानी कि यदि हम निरूह बस्ती दिए हैं तो निरूह बस्ती के बाद भी सात दिन तक विरेचन नहीं देना है, सात दिन के बाद ही विरेचन देना है, यहाँ मैंडेटरी है ये। उसके पीछे क्या लॉजिक है? लॉजिक यह है कि यदि हम निरूह बस्ती दे रहे हैं तो उससे क्या होता है, शरीर शुद्ध हो जाता है, शून्य हो जाता है, ठीक है। और यदि उस केस में हम निरूह बस्ती के बाद विरेचन देंगे तो उस शरीर को वो नष्ट कर देगा, और सेम वैसे ही विरेचन के बाद निरूह बस्ती देंगे तो वो भी शुद्ध शून्य शरीर जो है उस बस्ती की वजह से शरीर को नष्ट कर देगा। इसीलिए इनके बीच में ये गैप रखना जरूरी है।
क्योंकि ऐसे भी समझिए ना कि विरेचन दिए हैं, विरेचन देने के बाद क्या हुआ कि मल वगैरह शरीर से बाहर हो गया, शरीर का जो स्रोतस है वो पूरा का पूरा खाली पड़ गया है, और ऐसे में तुरंत निरूह बस्ती दिया जाए तो फिर क्या बचेगा, कौन से मल को निकालेगा, तो वो क्या है कि शरीर पे हार्म पहुंचाने लगेगा, इसीलिए कुछ गैप रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किम गुणः, जो बस्ती, निरूह बस्ती या स्थापन बस्ती हैं, इनके क्या गुण हैं, ठीक है, तो उनके गुण के बारे में एक एक करके बताएं। सबसे पहले निरूह बस्ती, तो निरूह बस्ती में हम लोग क्या देते हैं, डिकॉक्शन यानी क्वाथ देते हैं, रुक्ष बस्ती है मेनली, ये कर्षण वगैरह का काम करता है। ओके, तो ये क्या क्या दे रहा है कि कर्षण से ही नाम आया, तो सबसे पहले यही जान लेते हैं कि विट, श्लेष्म, पित्त, अनिल, मूत्र, कर्षी, इन सभी को क्या है, निकालता है। ठीक है, जो जम गया है मल, पित्त, कफ, वायु, मूत्र, इन सभी को क्या करता है, बाहर निकाल देता है, जो ऑब्स्ट्रक्टेड है इन सभी को। ठीक है, इसके अलावा करता क्या क्या है, तो बस्ती वयः स्थापित्वा, वयः स्थापित करता, आयु को स्थिर रखता है। देन सुख, आयु, बल, अग्नि, मेधा यानी धारण शक्ति एंड स्वर, वर्ण, इन सभी को प्रदान करने वाला होता है, देने वाला होता है। सर्व अर्थकारी यानी सभी कार्य को सिद्ध करता है, इसके कारण जो और भी ट्रीटमेंट है उन सब में भी हेल्प करता है। ठीक है, शिशु, वृद्ध, युवा, इन सभी के लिए लाभकारी होता है, बच्चा, बूढ़ा, युवा सभी के लिए हेल्पफुल है। शुक्र एंड बल, इन दोनों को प्रदान करता है, बढ़ाने वाला होता है। साथ साथ सर्वान विकारान समेत सभी तरह के विकार जो हैं उनको समन करता है। नेक्स्ट अनुवासन बस्ती के गुण के बारे में जान रहे हैं, तो अनुवासन बस्ती में पहले ये जान लिए कि हम लोग क्या यूज करते हैं स्नेह मटेरियल को। ओके, स्नेह मटेरियल सर्पी, मज्जा, वसा, तेल, मेनली तेल या सर्पी, इन सबको। तो स्नेह मटेरियल यूज करते हैं तो पहला पॉइंट यहीं से क्लियर हो गया कि ये स्नेहन एंड वर्ण बल प्रदम, स्नेहन करता है साथ साथ वर्ण एंड बल को प्रदान करने वाला होता है। अब अनुवासन बस्ती में जो है मेनली तेल का यदि यूज कर रहे हैं तो ये मुख्य रूप से वात शामक होता है। बस्ती किसके लिए हम दे रहे हैं, वात के लिए दे रहे हैं, वात के लिए बेस्ट ट्रीटमेंट बस्ती है। तो वात शमन कैसे कर रहा है वो देखते हैं, तैल एंड वात के गुण से कंपेयर करके। जैसे कि वात के गुण में क्या आता है, रुक्षता, और तैल क्या होता है, स्नेह। तो स्नेह होने की वजह से उसके रुक्षता को नाश करता है। वात का गुण होता है लघुता और तैल होता है गुरु। सो गुरु होने के कारण उसके लघुता को दूर किया। ऐसा ही वात होता है शीत और तैल में आता है उष्णता, तो उष्ण होने की वजह से इसके शीतता को नाश करता है। एस यू जी, शीत, उष्ण एंड गुरु, ये वात तैल का गुण है, सॉरी तैल का। तो ये वात के जस्ट अपोजिट होने की वजह से वात शामक होता है।
और क्या करता है अनुवासन बस्ती? तो मनः प्रसादम वीर्यम बलम वर्ण अथ अग्नि पुष्टिम, यानी कि मन को प्रसाद करता है, मन को प्रसन्न करता है, वीर्य, बल, वर्ण एंड अग्नि इनको पुष्ट करने वाला होता है। साथ साथ काले महान पुष्प फल प्रदश्च संतान कर, इन महान फल देने वाला होता है। वात समन हो गया तो समझिए मैक्सिमम डिजीज दूर हो गया, तो महान फल देने वाला होता है। साथ साथ जो है ये शुक्र बढ़ाने वाला भी होता है, बल भी बढ़ाने वाला होता है, सो संतान कर भी होता है ये। नेक्स्ट बस्ती प्रयोग किसको किसको करना है? तो बस्ती प्रयोग के लिए तो बहुत सारे योग्य रोग हैं, बहुत सारे पर्सन हैं, लेकिन कुछ यहाँ पर दिया है। जैसे कि मतलब चरक में बहुत सारा दे रखा है, इसी चैप्टर में हमने बस कुछ लिया है यहाँ पे। स्त्रियों वातकृत उपसर्गा गर्भम न गृह्णति। स्त्रियों वातकृत यानी कि ऐसी स्त्री जिसमें वात एग्रेवेटेड है, वात प्रकोप है, ठीक है, और उस वात प्रकोप के कारण वो गर्भ यानी गर्भ लेने में कैपेबल नहीं हो पा रही है, भले ही वो अपने पति के साथ संसर्ग कर रही है, उसके बावजूद भी वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही है, ऑलमोस्ट इनफर्टिलिटी का केस आ रहा है उसमें, तो उस केस में भी जो है बस्ती का प्रयोग उस स्त्री को करना है। ओके, नेक्स्ट है कि छीन इंद्रिय ये जानरा, वैसे पर्सन जो छीन हो चुका है, जिसका इंद्रिय छीन हो चुका है, एमेशिएटेड हो चुका है, जो व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा कृश है, उन सभी व्यक्ति को भी बस्ती का प्रयोग करने को कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में इन्होंने पूछा है कि केसु च कश्च बस्ती, यानी कि किन रोग हैं, कौन-कौन ऐसे रोग हैं जिसमें कौन-कौन सी बस्ती है नहीं देना है या देना है, ठीक है, किन रोगों में कौन सी बस्ती देनी है, सिंपल भाषा में इनकी ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर ये है और भी सिंपल वे में कि जो भी दोष हैं उनके विपरीत गुण वाले औसत द्रव्यों से बस्ती देना है उनको। कहने का मतलब कि यदि पर्सन आ, कुछ स्निग्ध द्रव्य का सेवन करने से उसको रोग हो गया है तो उसका अपोजिट, स्निग्ध का अपोजिट क्या हुआ, रुक्ष, तो उसे रुक्ष बस्ती दे। सेम यदि रुक्ष द्रव्य का सेवन करने से उसको रोग हो गया है तो उस केस में उसको स्निग्ध बस्ती देना है। ऐसे ही गुरु आहार, गुरु द्रव्य के सेवन करने की वजह से रोग हो रहा है तो लघु बस्ती एंड इसका वाइस वर्सा। सो ओवरऑल जिन दोषों के, जिन भी चीज़ों के सेवन करने से रोग हो रहा है और उसमें बस्ती देना है तो उसके अपोजिट गुण वाले द्रव्य या औषध से उसको बस्ती देना है। ओके, नेक्स्ट है बृंहण बस्ती का निषेध। बृंहण मीन्स नरिश करने वाला बस्ती, ठीक है, तो वो किस किस में नहीं देना है। इसमें जो है मेनली आपको स्नेह बस्ती आ जाएंगे, निरोह बस्ती तो नहीं आएंगे, निरोह बस्ती तो रुक्षण है, कर्षण करता है ना।
तो बृंहण बस्ती का निषेध किसमें करेंगे? तो कुष्ठ प्रमेह आदिषु मेदुरेषु नरेषु विशोधनीयेषु गदेषु। ठीक है, विशोधन का मतलब हो गया यहाँ पे निरूह बस्ती। विशोधन बस्ती निरूह बस्ती को भी कहते हैं। तो जिस गद यानी जिस रोग में हमको निरूह बस्ती देना है उसमें बृंहण बस्ती नहीं देना है, पहला पॉइंट। विशोधनीयेषु गदेषु, क्योंकि उसमें निरूह बस्ती देना है, वहाँ पे रुक्षण काम करना है, तो वहाँ पे बृंहण का काम नहीं करेंगे। ओके, उसके अलावा जो मेदुरेशु जो फैटी पर्सन है उसमें भी बृंहण बस्ती नहीं देंगे। ऑलरेडी फैटी है उसको और क्या बृंहण करेंगे, इसीलिए उसमें नहीं करना है। एंड ये बृंहण जन्य रोग है कुष्ठ, तो उसमें भी नहीं देना है। बृंहण जन्य रोग प्रमेह भी है तो उसमें भी बृंहण बस्ती नहीं देना है। या आदि जो प्रमेह आदि कहने का मतलब जो है एक्सेप्ट्रा में ये आ जाते हैं कि अरोचक, तंद्रा, स्लीपद, इन सभी रोगों में भी बृंहण बस्ती का प्रयोग नहीं करना है, यानी निषेध है। सेम निरूह बस्ती के बारे में क्या बताया है, तो निरूह को क्या कहते हैं, विशोधनीय बस्ती भी कहते हैं, ये याद रखना। तो जिसमें क्षीण क्षतानाम शोषिनाम भृश दुर्बलानाम मूर्छिता, जो क्षीण क्षत हो चुका है, जो इमेशिएट हो चुका है और ऑलमोस्ट राज्य क्षमा जैसा कंडीशन, सोस वाला कंडीशन है, बहुत ही ज़्यादा दुर्बल, भृश दुर्बली में बहुत ही ज़्यादा वीक है, ठीक है, तो ऐसे पर्सन में निरूह बस्ती नहीं करना है, क्योंकि निरूह बस्ती ऑलरेडी रुक्ष बस्ती है ना, उस केस में उसको बृंहण का ज़रूरत है। ऑलरेडी छत छीन हो चुका है, शोष हो चुका है, तो उसको और क्या खींचेंगे, क्या कर्षण करेंगे, क्या निकालेंगे उससे, सो उसमें निरूह बस्ती नहीं देना है। साथ साथ जो मूर्छित पर्सन है उसमें भी निरूह बस्ती नहीं देना है। नेक्स्ट, बस्ती की प्रधानता की बात की कि बस्ती क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों डोमिनेंट है इन अदर ट्रीटमेंट के कंपैरिजन में, वो बताया गया है। उसके रेफरेंस में इन्होंने ये बताया कि शाखागतः कोष्ठगतः च रोगा मर्म ऊर्ध्व सर्व अवयव अंगाश्च, यानी कि शाखागत हो गया, कोष्ठगत हो गया या फिर मर्म ऊर्ध्व, तो ये तीनों मिला करके एक तरह से क्या हुआ, तीन मार्ग जो होता है रोग का, इन तीनों मार्ग को कवर कर लिया। साथ साथ सर्व अंग प्रत्यंग जितने भी हैं शरीर के, तो इन सभी जगहों पे जो रोग का कारण होता है वो क्या होता है, वात। वात ही है जो सभी जगह पे रोग को ले जाता है, यानी तीनों मार्ग के रोगों को साथ साथ जो है को मीन्स यही हुआ कि तीनों मार्ग में जो भी रोग होते हैं उन सभी के पीछे जो एक कारण है, जो मेन फैक्टर है, वह है वात। इसी के वजह से सभी जगह रोग जाता है और सभी गया तीनों मार्ग कहने का मतलब पूरा बॉडी कवर कर लिया। तो सभी रोग का कारण क्या हुआ, वात। यहाँ पे मैं ये क्लियर करना चाह रहा हूँ कि वात का क्या डोमिनेंस है, ठीक है। वात के वजह से पूरे बॉडी में मेनली रोग होता है और इस वात के समन के लिए बस्ती के समान कोई भैषज नहीं है, ये कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। मीन्स दो बात है यहाँ पे। पहला बात है कि पूरे बॉडी में जहाँ भी दोष है, जो भी तीन रोग मार्ग है, जहाँ भी रोग होती है वो वात की वजह से होते हैं, और उस वात को समन करना है मीन्स सारा रोग ठीक हो जाएगा, है ना। और उस वात को समन करने के लिए सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट, सबसे बेस्ट थेरेपी क्या है? बस्ती है। सो यही है बस्ती की प्रधानता, यानी कि बस्ती एक तरह से क्या हुआ, चिकित्सा अर्धमिति। ओवरऑल जो अर्ध चिकित्सा है, यानी कि आप जो है टोटल हंड्रेड परसेंट ट्रीटमेंट करना है तो फिफ्टी परसेंट ट्रीटमेंट आपको सिर्फ बस्ती के वजह से हो गया। ये तो यहाँ पे चिकित्सा में चरक ने कहा है, लेकिन कुछ लोग तो ऐसा भी कहते हैं कि बस्ती पूर्ण चिकित्सा है, बस्ती किया मीन्स सारा ट्रीटमेंट हो गया। ओवरऑल ये क्या बताया कि बस्ती भाई सभी ट्रीटमेंट में जो बस्ती प्रधान है, क्यों है, ये भी क्लियर हो गया कि हाँ सभी रोग का कारण वात होता है और वात को दूर करने के लिए बस्ती के समान कोई और चिकित्सा नहीं है। ओके, नेक्स्ट हम लोग बस्ती का निरुक्ति दें। सो बस्ती का इतना इम्पोर्टेंस समझ गए तो बस्ती का डेफिनेशन भी जानते हैं। वो ये है कि नाभि प्रदेशम कटी पार्श्व कुक्षी गत्वा सकृत दोषचयम विलोडय संस्नेहय कायम सपुरीस दोष सम्यक सुखेनिति च यह सह बस्ती। ओके, मतलब क्या समझ रहे हैं आप कि नाभि प्रदेश जो अम्बिलिकल रीजन हुआ वहाँ कटी में पार्श्व फ्लैंक रीजन कुक्षी उदर, तो बस्ती जो डाले बस्ती औषध इन सभी जगहों पे जाता है, नाभि प्रदेश कटी पार्श्व एंड कुक्षी, उन सभी जगह पे जा करके वहाँ पर जो सकृत यानी मल एंड दोष जो संचय रूप में जो एक्यूमुलेटेड है इन सभी रीजन पे, नाभि कटी पार्श्व कुक्षी में जो मल एंड दोष एक्यूमुलेटेड है वहाँ जा कर के ये क्या करता है, उसको विलोडित कर देता है, उसको मथ देता है, मथ करके उसको उस पुरीस को उस दोष को सम्यक रूप से शरीर से बाहर निकाल देता है, वही बस्ती है, च यह सब बस्ती। ठीक है, एक बार फिर से बोल दे रहा हूँ कि बस्ती क्या है, जो सकृत दोष जो मल है, जो दोष है, जो संचयित है, जो एक्यूमुलेटेड है इन सभी रीजन पे, नाभि प्रदेश कटी पार्श्व कुक्षी, वहाँ जा करके उसको विलोडित करके उसको मथ करके उस पुरुष दोष को वहाँ से फिर खींच करके गुदा मार्ग से सम्यक रूप से बाहर निकाल दे, वही बस्ती है। इसके साथ साथ एक और काम करता है, समस्नेहय कायम, शरीर का जो है स्नेहन भी करता है। ओके, नेक्स्ट जो है ये निरूह एंड अनुवासन बस्ती, इनके जो है सम्यक अयोग एंड अतियोग का क्या लक्षण है वो पढ़ते हैं। ओके, तो सबसे पहले सम्यक योग। सम्यक योग में बताया है निरूह बस्ती में, निरूह बस्ती में बस्ती में हम लोग डिकॉक्शन देते हैं, तो इसमें है प्रसृष्ट विन्न मूत्र समीरणत्वम। ओके, जो विन स्टूल हो गया, यूरिन हो गया एंड समीर एयर यानी फ्लेटस, ये जो है सम्यक रूप से बाहर निकलेगा बिना किसी रुकावट के। ऐसे ही अनुवासन बस्ती में हम लोग क्या है स्नेह डाले थे, तो स्टूल के साथ जो है स्नेह बिना रुकावट के बाहर आएगा। ओके, निरूह बस्ती में और क्या होगा, तो दोनों में पूरे शरीर में बल की वृद्धि होगी, यदि सम्यक योग है तब की बात हो रही है, ठीक है। निरूह बस्ती में स्पेशल जो है आस्य लघुता दिया है, जो पक्वाशय वगैरह जो आशय है ना उसमें लाइटनिंग आएगा निरूह बस्ती में, जबकि अनुवासन बस्ती में जो पूरे शरीर में लघुता की बात की, गात्र लघुता। ओके, तो इतना जो है नॉर्मल जो है दोनों से कंपेयर करके याद कर लेंगे। एक्स्ट्रा कुछ कुछ है वो भी देखते हैं। निरूह बस्ती में क्या है, रुचि होगी, अग्नि वृद्धि होगी, रोग जो है उसका शांति होगा, समन होगा एंड प्रकृति स्तर जो नॉर्मल हेल्थ है उसको मेंटेन रखेगा। वहीं अनुवासन बस्ती का सम्यक योग होगा तो रक्त आदि धातु जो हैं, जो रस रक्त वगैरह जो सात धातु है, बुद्धि है, इंद्रिय हैं, ये सब प्रसाद होगा, इन सबको प्रसन्न रखेगा, स्वप्न की अनुवृत्ति होगी। तो यदि ये सारे फीचर आ रहे हैं निरूह बस्ती देने या अनुवासन बस्ती देने के बाद, तो हम समझेंगे कि ये बस्ती का सम्यक योग है। ओके, अब जो है इसके अयोग के बारे में जानते हैं। तो जो निरूह बस्ती का जो सम्यक योग है उसका लगभग अपोजिट होगा अयोग में। जैसे सम्यक योग में हम लोग क्या देखे थे, विन, मूत्र, समीर, इन सभी का प्रसृष्ट हो गया, सही से निकल रहा है बिना किसी ऑब्स्ट्रक्शन के। तो इसका अपोजिट क्या होगा कि जो मारुत एंड मूत्र है, फ्लैटस एंड यूरिन, इनका संग हो जाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा। ओके, अब जो निरूह बस्ती में जो है हमारा बॉडी में जो है लघुता आ गया था, लाइटनेस आ गया था, रोग का शांति हो गया था, इसमें क्या आ गया कि उल्टा है, अब रोग बढ़ जाएगा ना, हिरलास होने लगेगा, प्रति से राइनाइटिस हो जाएगा, रेस्पिरेशन बढ़ जाएगा। निरूह बस्ती हम मेनली गुदा मार्ग से ही देते हैं ना दोनों बस्ती, तो गुदा वाले मार्ग में क्या होगा, सूल होगा, पेन होगा, गुदा के साथ साथ सिर एंड हृदय इन सभी रीजन में भी पेन होगा। ओके, सिर्फ सूल ही नहीं होगा, बस्ती एंड लिंग इन सभी जगह पे क्या हो जाएगा, इसमें सोप हो जाएगा। ओके, एंड साथ साथ विकृति का होगा, मेनली गुदा मार्ग एंड जो काफ मसल्स होते हैं यहाँ पे, या फिर थाई वाले रीजन में जो मसल्स होते हैं, इन सभी में जो है टीयरिंग पेन होगा, कटिंग पेन होगा, और गुदा वाले रीजन में भी, ठीक है। तो ये सभी होगा तो समझ में आएगा कि निरूह बस्ती का ये अयोग का लक्षण है। वहीं अनुवासन बस्ती है तो इसमें भी क्या है कि इसके सम्यक के अपोजिट लक्षण आएंगे। तो अपोजिट में जैसे सम, सम्यक योग में क्या आते थे कि बिना रुकावट के ये सभी सक्रिय तेल बाहर आते थे, तो अभी क्या है कि इसमें ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, ग्रह हो जाएगा, विन, मूत्र, समीर इन सभी में ग्रह होगा। ओके, अनुवासन में हम लोग स्नेह देते थे स्निग्धता लाने के लिए, उसका अपोजिट हो जाएगा, तो पूरे बॉडी में क्या आ गया, स्निग्धता ना के रुक्षता, खरत्व, ये सब आ जाएगा। ओके, साथ साथ बस्ती अधा शरीर के लिए ही देते हैं, तो अधः शरीर, उदर, एक बाहु एक्स्ट्रा आ गया है, देन पृष्ठ, पार्श्व, इन सभी जगह पे रुख आएगा, सूल पेन आएगा। बाहु एक्स्ट्रा करने का मतलब दिया गया है बुक में, आधा शरीर के ऊपर का बात है ये, लेकिन ये मेंशन्ड है। ओके, तो इन सभी जगह पे क्या होगा, अयोग होने पर पेन होगा। तो ये सारे सिम्टम्स यदि आ रहे हैं तो समझ में आएगा कि ये अयोगता का लक्षण है।
अतियोग की बात की जाए तो अनुवासन की जो अतियोग है उसमें हृलास, मोह, कलम, साद, मूर्छा, विकृतिका, ये सब लक्षण आने लगे कि बहुत ज़्यादा अनुवासन बस्ती दे दिए तो उस पर्सन को ये सब होने लगा, बहुत ही ज़्यादा नोजिया जैसा होने लगा, फेंट भी हो जाएगा, है ना, मोह हो जाएगा और ज़्यादा ही विकृतिका, बहुत ही ज़्यादा कटिंग पेन, टियरिंग पेन, ये सब होने लगेगा, साद हो जाएगा, कलम हो जाएगा। ओके, एंड अतियोग में जो है निरूह बस्ती के अतियोग में विरेचन का लक्षण, इसीलिए आपको याद होगा तो उसमें लास्ट वीडियो में हमने कहा था कि निरूह और विरेचन में जो है सात दिन का गैप रखना था। क्यों? क्योंकि दोनों सेम काम करता है, शुद्धि करता है, और इसीलिए जो है सात दिन का काम कर गैप रखना है, नहीं तो एक दूसरे को नाश कर देगा, शरीर को ख़त्म कर सकता है। वो इसीलिए क्योंकि यहाँ पे सिमिलर फीचर है, यहाँ भी दिख रहा है कि अति अतियोग हो गया तो जैसा अतियोग विरेचन में हो रहा है वैसा ही अतियोग निरूह बस्ती में भी हो रहा है। यहाँ एक और पॉइंट कवर कर ले तो ये है प्रत्यागमन काल। जैसे निरूह बस्ती या स्थापन बस्ती दिए हैं तो ये बस्ती को निकलने का कितना टाइम है, हमको कब तक इंतज़ार करना चाहिए निकलने के लिए। ओके, तो सबसे पहले हमारा कौन सा था, निरूह बस्ती। तो निरूह बस्ती देने के बाद हमको एक मुहूर्त प्रतीक्षा करना है, मीन्स 48 मिनट। यदि 48 मिनट में नहीं निकला तो फर्दर ट्रीटमेंट करना है, लेकिन अड़तालीस मिनट तक हमको वेट करना है। इसमें कम टाइम क्यों है? क्योंकि इसमें डिकॉक्शन दे रहे हैं, ठीक है, ये जा कर के और ज़्यादा अपकर्षण कर सकता है, अंदर में यदि रह गया तो ऑर्गन डैमेज कर सकता है, मेनली इंटेस्टाइन इन सभी को। सो इसमें ज़्यादा देर तक हमको इंतज़ार नहीं करना है, इसको निकाल देना है। तो इसके लिए एक मुहूर्त प्रतीक्षा करना है, ठीक है। वहीं अनुवासन बस्ती या स्नेह बस्ती है तो इसमें जो प्रत्यागमन काल तीन याम यानी नाइन आवर तक हम इसका वेट कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जामनगर में अलग अलग ईयर में आ चुका है इलेवन एंड थर्टीन में, सो आपको याद रहना चाहिए। इसके बाद बस्ती की संख्या की बात की जाए तो बस्ती की संख्या जो अलग अलग तरह से, एक कर्म बस्ती हुआ तो उसमें टोटल तीस बस्ती देना है, सेम काल बस्ती है तो इसमें टोटल सोलह बस्ती देना है, योग बस्ती में आठ बस्ती देना है। ये डाटा आपको याद रखना होगा नाम के साथ, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी आ चुका है, ठीक है, पीजी में। तो कर्म, काल एंड योग बस्ती, अब इसका कैसे सीक्वेंस है वो भी समझते हैं। जैसे कर्म बस्ती टोटल तीस देना है तो कैसे कैसे देना है, तो अनुवासन बस्ती सबसे पहले एक अनुवासन देंगे, उसके बाद अनुवासन एंड निरूह बारह बारह देंगे एंड लास्ट का फिर पाँच अनुवासन देंगे। अब इस बारह का क्या सीक्वेंस है, सिर्फ कर्म का मैं बता रहा हूँ, काल योग ऐसे ही होगा। तो सबसे पहले आप आ, कर्म में जो अनुवासन दिए उसके बाद फिर अनुवासन से शुरू करेंगे, देन निरूह, फिर अनुवासन, फिर निरूह, फिर अनुवासन, फिर निरूह, फिर अनुवासन, फिर निरूह, ये टोटल बारह बारह कर देंगे। उसके बाद बचा हुआ लास्ट पाँच फिर अनुवासन अनुवासन ऐसे करके पाँच अनुवासन देना है।
ओके, तो ये सीक्वेंस रहना है। अनुवासन के बाद डायरेक्ट निरूह नहीं देना है, यहाँ पे अनुवासन के बाद नेक्स्ट फिर अनुवासन ही देना है। ओके, देन निरूह, फिर अनुवासन, फिर निरूह, फिर अनुवासन, फिर निरूह। वाग्भट में यदि आप जाओगे तो वहाँ पर अनुवासन निरूह अनुवासन निरूह ऐसा सीक्वेंस था, लेकिन यहाँ फर्स्ट अनुवासन और उसके बाद जो है सेकेंड भी अनुवासन ही रखना है। ओके, काल बस्ती में भी ऐसा ही है, पहला अनुवासन देन अनुवासन देन निरूह अनुवासन निरूह, ऐसे करके छः छः करना है एंड लास्ट अनुवासन तीन जो है वो अनुवासन देना है। देन योग बस्ती में भी सेम, पहला अनुवासन देना है, देन अनुवासन निरूह अनुवासन निरूह अनुवासन निरूह, ऐसे तीन तीन करके जो छः हो गया एंड लास्ट एक अनुवासन देना है। ओके, तो इस तरह कर्म कालन योग बस्ती हुआ। यदि वाग्भट की बात की जाए तो उन्होंने जो है वाग्भट जी ने पंद्रह काल बस्ती की बात की है। ओके, इसके बाद जो है हमारा शिरो विरेचन आता है, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग शिरो विरेचन एंड बचे हुए जो पांच क्वेश्चन हैं उनको भी कवर कर लेंगे। छः या सात छः क्वेश्चन है, अब बहुत कम ही बचा हुआ है। ये थोड़ा डिटेल इसमें ज़रूरी था इसलिए वीडियो थोड़ा बड़ा भी बन गया एंड ज़्यादा लेंथी भी हो रहा है। So thanks for watching, have a nice day.